Hello everyone, I am Ruby, you are with Rubical Academy. आज हमारा टॉपिक एंजियोस्पर्म है और हमने इसके पहले के जो वीडियोस थे उसमें हमने प्लांट किंगडम के सभी टॉपिक को कवर किया है। तो आज ये प्लांट किंगडम का लास्ट टॉपिक है। तो आइए देखते हैं एक बार कि फिर से रिवाइज कर लें कि क्या-क्या टॉपिक्स हैं। तो प्लांट किंगडम को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है फ्लावर के बेसिस पे। तो जिनमें फ्लावर नहीं प्रेजेंट होता है, जिनमें जिन प्लांट में फ्लावर नहीं पाया जाता है वो क्रिप्टोगैम्स हैं, जिनमें फ्लावर प्रेजेंट होता है उन्हें फेनरोगैम्स बोला जाता है। तो फ्लावर के बेसिस पे प्लांट किंगडम को दो पार्ट में रखा गया है। तो नॉन फ्लावरिंग प्लांट क्या है? एल्गी है, फंगी है और लाइकेंस है। इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो थाइलॉइड होता है, इसलिए इन्हें थाइलोफाइटा में रखा गया। ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट में आते हैं, मतलब क्रिप्टोगैम्स में आते हैं। और फेनरोगैमी में आपके होते हैं जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म को सीड के बेसिस पे रखा गया दो पार्ट में, मोनोकॉट एंड डाइकॉट। तो अब आगे देखते हैं इन सबको। तो जिम्नोस्पर्म क्या है कि Angiosperms, तो हमने देखा था कि जिम्नोस्पर्म में जो सीड होता है वो नेक्ड होता है, सीड जो होता है वो फ्रूट के अंदर नहीं प्रेजेंट होता। तो लेकिन Angiosperms में ऐसा नहीं है, उनमें एक पूरा फ्लावर पाया जाता है। फ्लावर में हम जानते हैं कि ये रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, किसी प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट फ्लावर होता है, जिसके अंदर की पॉलन ग्रेन्स पाए जाते हैं, ओव्यूल्स, ओवरी, ये सारी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। ठीक, अब Angiosperms में क्या है कि जो सीड है वो फ्रूट के अंदर होता है, लेकिन जिम्नोस्पर्म में ऐसा नहीं था, बस सीड पाया जाता था। इनमें फ्रूट होगा और फ्रूट के अंदर सीड होगा। ठीक, तो फ्रूट जो होता है वो ओवरी होता है और सीड जो होता है वो ओव्यूल होता है। तो सीड जो है वो ओव्यूल से बनता है, ओव्यूल बड़ा होकर के सीड बनाएगा और ओवरी बड़ा होकर के वो फ्रूट बनाएगा। तो ये पूरा एक थियरी है इसके बारे में। और देखते हैं कि जो Angiosperm होते हैं इनका साइज़ काफ़ी ज़्यादा वेरी करता है। तो सबसे छोटा Angiosperm और सबसे बड़ा Angiosperm, जो सबसे छोटा है वोल्फिया और सबसे बड़ा जो 100 मीटर तक का होता है वो है यूकेलिप्टस। ठीक, तो आइए एक बार देख लेते हैं कि कितने छोटे और कितने बड़े दोनों टाइप के पाए जाते हैं। तो ये है वोल्फिया, इतना छोटा, एक एक इसमें जो ग्रैन्यूल आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का, ये सब वोल्फिया है, एक एक ये वोल्फिया। तो आप देखिए कि इतने छोटे भी Angiosperm पाए जाते हैं और इतने बड़े भी, जैसे ये यूकेलिप्टस का है जो कि 100 मीटर तक का होता है, तो ये आपका यूकेलिप्टस Angiosperm। ठीक, तो यहाँ पर साइज़ का वेरिएशन देख सकते हैं। जो ये वोल्फिया है इसमें जब फ्लावर्स आते हैं, ये इसका प्लांट बॉडी है, जब इसमें फ्लावर्स आते हैं तो फ्लावर्स इसके इससे भी बड़े होते हैं, मतलब कि ये इतना छोटा है लेकिन इसके फ्लावर्स इससे थोड़े बड़े होते हैं। आपने ये साइज़ में वेरिएशन देख लिया।
और कुछ चीज़ें देखते हैं कि इनका किस चीज़ में यूज होता है, फूड, फॉडर, मेडिसिन्स, कॉमर्शियली सब चीज़ में यूज़ किए जाते हैं। अभी हमारे इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो Angiosperm ही पाए जाते हैं, ये सबसे लेटेस्ट हैं और सबसे वाइड रेंज में Angiosperm पाए जाते हैं बाई कंपेयरिंग अदर those, ठीक। और हमने कहा कि Angiosperm को दो पार्ट्स में बांटा गया है, सीड के बेसिस में मोनोकॉट एंड डाइकॉट। तो देखते हैं मोनोकॉट और डाइकॉट क्या है। तो पहले आप ये देखिए, हमने कहा सीड के बेसिस पे रखा गया है, तो ये है मोनोकॉट सीड और ये है डाइकॉट सीड, ठीक। मोनोकॉट सीड क्या है, आप देख रहे हैं कि एक सिंगल सीड है यहाँ पर, जो डाइकॉट में सीड है इसे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, डिवाइड किया गया है इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, ठीक। तो ये सीड के बेसिस पे हो गया। और चीज़ें देखते हैं कि क्या डिफरेंस होता है। तो जो डाइकॉट है इसमें जो सीड होते हैं उसमें दो कॉटलिडन्स होते हैं, अभी हमने देखा था लास्ट वाले पिक्चर में। जो लीव्स होते हैं उनमें रेटिकुलेट वेनेशन होता है और इसमें टेट्रामेरस और पेंटामेरस टाइप के फ्लावर्स होते हैं, जैसे कि पांच कैलिक्स, पांच कोरोला, इस टाइप के इसमें फ्लावर्स होंगे, चार पांच टेट्रामेरस पेंटामेरस। मोनोकॉट में क्या है कि इनमें जो सीड है वो सिंगल कॉटलिडन वाले हैं, लीव्स जो है उनमें पैरेलल वेनेशन। आप ये यहाँ पे डिफरेंस देख सकते हैं कि डाइकॉट में रेटिकुलेट वेनेशन है लीव्स में और मोनोकॉट में लीफ में पैरेलल वेनेशन है। ट्राईमेरस फ्लावर होते हैं, मतलब कि थ्री मेंबर लिखा गया, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा कि तीन कैलिक्स तीन कोरोला फिक्स है, वो मोनोकॉट में होंगे। लेकिन डाइकॉट में क्या है कि टेट्रा और पेंटामेरस टाइप के होते हैं, रेटिकुलेट वेनेशन है और हैविंग टू कॉटलिडन्स। अभी हमने देखा, एक बार फिर से देख लीजिए क्योंकि लीव्स भी हमें देखना है। ये देखिए, ये है रेटिकुलेट वेनेशन कि एक बीच का जो मिड रिब है उससे ऐसे बारी बारी से सब निकल के यहाँ पे ऐसे वेनेशन है, ठीक। लेकिन हम इस वाले अगर डायग्राम में देखें तो सब एक पॉइंट से निकले हुए हैं, एक दूसरे के पैरेलल है। तो जो पैरेलल वाला है पैरेलल वेनेशन, ये आपका मोनोकॉट में एंड रेटिकुलेट वेनेशन जो है ये डाइकॉट में पाया जाता है, ठीक। सीड हमने देखा कि किस तरीके का है मोनोकॉट सीड और किस तरीके का डाइकॉट सीड है। और चीज़ें देखते हैं। फ्लावर को हमने कहा कि ये जो है फ्लावर जो है ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। One minute, one minute, slide नहीं आ रहा। हाँ, फ्लावर जो होता है ये किसी प्लांट का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। तो जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है फ्लावर का वो स्टामेन होता है, ठीक। और स्टामेन कैसा होगा, एक सिलेंडर फिलामेंट होगा जिसके टिप पे आपको एंथर मिलेगा। एक सिलेंडर फिलामेंट होगा स्ट्रक्चर, इसके टिप पे एंथर होगा और एंथर के अंदर जो है पॉलन मदर सेल होंगे और पॉलन मदर सेल में मियोसिस होगा। हम जानते हैं कि जब भी मदर सेल का नाम आएगा तो वहाँ पर मियोसिस डिवीजन ही होगा, क्योंकि मदर सेल क्या होता है, डिप्लॉयड होता है और डिप्लॉयड में हमेशा मियोसिस पाया जाता है। ठीक, तो ये हमें ध्यान में देना है कि मदर सेल है, पॉलन मदर सेल है जिसमें मियोसिस हुआ और मियोसिस के बाद वहाँ पर माइक्रोस्पोर्स जो हैं प्रोड्यूस होंगे एंड then microspore जो है मेच्योर होकर के पॉलन ग्रेन को बनाएंगे। देखते हैं ये भी हम एक बार, ये है, ठीक, हमने कहा कि एक फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर होगा, इसके टिप पे एंथर होंगे। आप देखिए कि ये फिलामेंट है, ये पूरा एक पॉलन ग्रेन का आपको स्ट्रक्चर दिया गया है कि यहाँ पे ये फिलामेंट है और ये एंथर है, पॉलन ग्रेन है, स्टामिन है। ठीक, तो इसका एक क्रॉस सेक्शन जो है यहाँ पे शो किया गया है, यहाँ से कट वाला जो सेक्शन है यहाँ पे शो किया गया है कि एक एग्जैक्ट स्ट्रक्चर क्या होता है। तो आप देखिए यहाँ पे फोर सेल हैं, चार सेल है, उसमें से एक पॉलन मदर सेल जो है उसमें डिवीजन होता है। और हमने कहा कि मदर सेल जो होता है वो डिप्लॉयड होता है, डिप्लॉयड में हमेशा मियोसिस डिवीजन होगा, डिप्लॉयड मतलब टू एन होता है जिसमें हमेशा मियोसिस डिवीजन होगा। तो इस पॉलन मदर सेल में मियोसिस हुआ तो वहाँ से चार मतलब टेट्राइड चार सेल जो है वो प्रोड्यूस होंगे और वो सेपरेट होकर के मेच्योर होकर के पॉलन ग्रेन का फॉर्मेशन करेंगे। ठीक, क्या है कि चार सेल हैं जिसमें से एक पॉलन, पॉलन मदर सेल होता है जिसमें मियोसिस डिवीजन होगा। आफ्टर मियोसिस चार सेल बनेंगे, टेट्राइड पॉलन बनेंगे और टेट्राइड पॉलन मेच्योर होकर के पॉलन ग्रेन बनाएंगे। तो एंथर के अंदर जिस सेल में डिवीजन होता है वो पॉलन मदर सेल होता है, ये हमें ध्यान में देना है। और मदर सेल में हमेशा मियोसिस डिवीजन होगा, मदर सेल में मियोसिस डिवीजन होगा क्योंकि मदर सेल जो है वो डिप्लॉयड होता है, ये हमें याद में रखना है। आगे देखते हैं, ये वही चीज़ यहाँ पे मैंने अभी बताया। और यहाँ पे फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को बताया गया है कि जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है फ्लावर का उसे पिस्टिल बोलते हैं। पिस्टिल क्या है कि पिस्टिल में एक सिलेंडर स्ट्रक्चर होगा, स्टाइल और स्टिग्मा, ठीक, एक लॉन्ग सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर होंगे, स्टाइल और जिसे स्टाइल और स्टिग्मा बोलेंगे। और ओवरी होगा, ओवरी के अंदर ओव्यूल प्रेजेंट होगा। अभी हमने कहा आपको कि सीड जो है वो ओव्यूल से बनता है और फ्रूट जो है वो ओवरी से बनता है, तो ये हमें ध्यान में देना है, ठीक, कि ये इसका स्ट्रक्चर। अब हम एक बार इसे भी देख लेते हैं कि ये है स्टाइल, स्टाइल क्या है? सॉरी, पिस्टिल, पिस्टिल है। तो इसमें हमने कहा कि ये जो लॉन्ग सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर है इसमें ये स्टिग्मा और ये स्टाइल है, ठीक। जो ये यहाँ पर सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर है that is style, और यहाँ पर जो अपर पोर्शन है वो स्टिग्मा है। यहाँ पर ये ओवरी है, ये पूरा स्ट्रक्चर ओवरी है और ओवरी के अंदर ओव्यूल प्रेजेंट होता है, तो ये ओव्यूल है पूरा, ठीक। यहाँ पर आप एट सेल देख सकते हैं कि दो बीच में है, तीन ऊपर और तीन नीचे है। तो जो बीच का दो यहाँ पर आपको ब्लू कलर का दिख रहा है ये है पोलर न्यूक्लियाई। इन दो सेल को पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं और ऊपर का जो तीन सेल है इसे एंटीपोडल बोलते हैं। यहाँ पर न्यूक्लियस दूसरे चीज़ को शो किया गया है, ठीक। और नीचे जो तीन सेल है उसमें से एक को एक सेल शो किया गया है जो इस साइड में है, स्टर्न साइड में है। बाकी के जो रिमेनिंग दो सेल हैं उन्हें सिनर्जिड सेल बोला जाता है। एक बार मैं फिर से बोल रिवाइज कर देती हूँ कि ओवरी के अंदर आठ सेल होते हैं। आठ में जो दो बीच वाला है वो पोलर न्यूक्लियाई है, उसके जो नॉर्थ वाले जो सेल हैं वो एंटीपोडल होते हैं। नीचे से नीचे वाले में एक एक सेल होता है और दो सिनर्जिड सेल होते हैं। अब देखते हैं कि इन सब का फॉर्मेशन कैसे होता है, कैसे एक फीमेल सेक्स ऑर्गन का फॉर्मेशन होता है। फीमेल सेक्स ऑर्गन में क्या होता है कि जो ओव्यूल है, ओव्यूल में मेगास्पोर मदर सेल होते हैं और मदर सेल में हमने अभी कहा कि मियोसिस डिवीजन होगा, ठीक। मदर सेल में हमेशा मियोसिस होगा, तो मियोसिस होने के बाद चार सेल बनते हैं। चार में से तीन सेल डिजनरेट होंगे और एक सेल जो है वो डिवाइड होकर के एम्ब्रियो सैक बनाएगा, ठीक। मियोसिस होगा, मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा, मियोसिस के बाद चार सेल बनेंगे, चार में से तीन सेल डिजनरेट होंगे और एक सेल जो है वो डिवाइड होकर के मेच्योर होकर के एम्ब्रियो सैक बनाएगा। ये हम अभी देखते हैं आपको। और एम्ब्रियो सैक में मैंने कहा अभी जो दिखाया कि आठ सेल होते हैं, तो एम्ब्रियो सैक में वही आठ सेल प्रेजेंट होते हैं कि एक एक सेल होगा, दो सिनर्जिड होंगे, तीन एंटीपोडल होंगे और दो पोलर न्यूक्लियाई होंगे, जो भी अब आ, मैंने आपको लास्ट वाले पिक्चर में दिखाया। फिर से आपको दिखा देते हैं एक बार कि जो मेगा स्पोर मदर सेल होता है उसमें मियोसिस होगा, मियोसिस के बाद चार सेल बनते हैं, ठीक। चार सेल बनेंगे, टेट्राड बनेंगे ऐसे, उसमें से तीन जो है वो डीजनरेट हो जाएंगे, एक जो बचेगा उसमें डिवीजन होगा और मेच्योर होकर के वो एम्ब्रियो सैक बनाएगा। तो यही वो पूरा एम्ब्रियो सैक है, ये एम्ब्रियो सैक है। और एम्ब्रियो सैक में इतने सेल प्रेजेंट होते हैं, आठ सेल प्रेजेंट होते हैं। तो ये एम्ब्रियो सैक है, यहीं से एक सेल जो है वो डिवाइड होकर के एम्ब्रियो सैक बनाता है। एम्ब्रियो सैक में आठ सेल होते हैं जो कि दो पोलर न्यूक्लियाई हैं, तीन एंटीपोडल हैं ऊपर वाले और नीचे का एक एक सेल है और दो यहाँ पर सिनर्जिड सेल हैं। ये हमने पूरा देखा, ठीक, कि कैसे एक फीमेल जो पार्ट है वो पूरा डेवलप होता है। अब आगे देखते हैं और चीज़ों को कि पॉलिनेशन क्या होता है कि जब पॉलन ग्रेन ट्रांसफ़र होते हैं एंथर से स्टिग्मा पे तो वो पॉलिनेशन होता है, ठीक। Transfer of pollen grain from anther to stigma through various agency, जैसे कि वाटर के थ्रू, किसी एनिमल के थ्रू और एयर के थ्रू, इन सब के थ्रू अगर वो स्टिग्मा तक पहुँच रहा है, स्टिग्मा ऑफ अ पिस्टिल वहाँ तक पहुँच रहा है, तो इस प्रोसेस को पॉलिनेशन बोलेंगे, ठीक। और पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन का होता कैसे है, कैसे एक पूरा उनका लाइफ साइकिल चलता है, ये मैं आपको बना के पहले एक बार रीड कर लेते हैं, देन चीज़ों को देखेंगे। पॉलन ग्रेन क्या है, वो स्टिग्मा पर स्टिग्मा पर पहुंचेंगे और वहाँ से स्टिग्मा और स्टाइल, हमने देखा था कि ऊपर जो है वो स्टिग्मा है और ये वाला जो पोर्शन था फीमेल सेक्स ऑर्गन का, ये वाला फिलामेंट वाला स्ट्रक्चर स्टाइल था, ठीक। तो स्टाइल पर जाएंगे और स्टिग्मा और स्टाइल के थ्रू जो है वो ओवरी देन ओव्यूल में इंटर करेंगे, ठीक। And the pollen tube, pollen को हमने देखा था कि एक ऐसे राउंड राउंड जो स्ट्रक्चर थे वो पॉलन थे। पॉलन जो है उसमें फिर ऐसे एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाता है, ठीक। तो पॉलन ट्यूब जो है वो एम्ब्रियो सैक के अंदर इंटर करता है, जहाँ पर दो मेल गैमेट डिस्चार्ज होते हैं। पॉलन ट्यूब के अंदर दो मेल गैमेट होते हैं और दोनों जो है वो एम्ब्रियो सैक में डिस्चार्ज होंगे। तो एक मेल गैमेट जो है वो एक सेल को फ्यूज करेगा और दूसरा मेल गैमेट जो है वो जो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं उन्हें फ्यूज करता है, ठीक। तो जो एक सेल को फ्यूज करेगा उस प्रोसेस को क्या हो गया, सिंगैमी हो गया। तो एक सेल के फ्यूजन के बाद जाइगोट बनता है और जो दूसरा मेल गैमेट होता है वो जो डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस यहाँ पे लिखा गया है, तो वही पोलर न्यूक्लियाई को फ्यूज करेंगे तो दो पोलर न्यूक्लियाई प्लस एक इसका पॉलन का न्यूक्लियस मिल करके तीन एन हो जाते हैं, तीन न्यूक्लियस, इसलिए इसे थ्री एन बोला जाता है कि तीन न्यूक्लियस। तो बोला गया है कि nucleus to produce triploid primary endosperm nucleus, जिसे पी ई एन मतलब प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है, ठीक। अब आगे आके देखते हैं और इसी प्रोसेस को सिंगैमी या ट्रिपल फ्यूजन मिला करके जो कि डबल फर्टिलाइजेशन कहलाता है, ठीक। सिंगैमी हुआ, सिंगैमी कहाँ पे हुआ कि एक सेल का जो फ्यूजन हो रहा है पॉलन के सेल के साथ, ठीक, एक सेल का जो फ्यूजन जब होगा तो वो आपका सिंगैमी हो गया। और ट्रिपल फ्यूजन कहाँ पे हुआ कि एक तो पॉलन ग्रेन का सेल और दूसरा हो रहा है यहाँ पर जो पोलर न्यूक्लियाई थे उन सब का मिला करके ट्रिपल ट्रिपल फ्यूजन हुआ। तो इस पूरे प्रोसेस को डबल फर्टिलाइजेशन बोला गया। अब एक बार डायग्राम के थ्रू अच्छे से देखते हैं।
ठीक, तो ये यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पूरा एक फ्लावर का ये रिप्रोडक्टिव पार्ट है। ठीक, इसमें आपके पिस्टिल और जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है दोनों मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या है, ये एंथर है हमने देखा, और ये इसका फिलामेंट है। इसके अंदर ढेर सारे माइक्रोस्पोर्स होते हैं। हमने कहा कि माइक्रोस्पोर जो होते हैं ये मेल रिप्रो-, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, तो माइक्रोस्पोर हैं। तो यहाँ से एक माइक्रोस्पोर जो है, ठीक, तो उसमें क्या होगा, चार बनेंगे। मैंने कहा था कि मियोसिस होगा, माइक्रोस्पोर मदर सेल होता है तो उसमें मियोसिस होगा तो चार मतलब टेट्राइड बने। ये चार टेट्राइड जो है जनरेटिव सेल ट्यूब लाइक। अब देख रहे हैं कि किस तरीके से ये यहाँ पे पॉलन ग्रेन है। थोड़ा सा डायग्राम को छोटा करते हैं। हाँ, अब देखिए ये यहाँ पे पॉलन ग्रेन, इसमें अब ट्यूब लाइक एक स्ट्रक्चर डेवलप हो गया है। ठीक, अभी नहीं था लेकिन अब इसमें एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर डेवलप हो गया है। और इस ट्यूब में आप देखिए दो, दो सेल प्रेजेंट हैं। यहाँ पर तो एक है लेकिन दो सेल जो है यहाँ पर ट्यूब में प्रेजेंट है। अब एक बार फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को देखते हैं कि हमने कहा कि यहाँ पर भी चार सेल बनेंगे। जो मेगा स्पोर मदर सेल होता है उसमें मियोसिस होगा तो चार सेल बनते हैं, जिसमें से तीन जो है वो डीजनरेट हो जाएँगे। तो आप यहाँ पर देखिए कभी ऊपर वाले में चार सेल हैं, यहाँ पर जिसमें मैंने, जिसको मैंने सर्कल किया है, तो चार सेल हैं जिसमें से तीन डीजनरेट होंगे और एक जो है उसमें डिवीजन होगा और वो एम्ब्रियो, एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन करेगा। और एम्ब्रियो सैक में मैंने कहा कि फिर आठ सेल हो जाते हैं। एम्ब्रियो सैक में आठ सेल होते हैं जिसमें से तीन ऊपर के एंटीपोडल हैं, यहाँ पे लिखा गया है। नीचे एक, एक सेल है, दो सिनर्जिट हैं और ऊपर जो बीच में है, जो बीच का है वो पोलर न्यूक्लियाई है। तो यहाँ पर जो पॉलन ट्यूब है, पॉलन ट्यूब ये इंटर करेगा तो ये पहले एक सेल, आप देख रहे हैं इस वाले डायग्राम को आप ध्यान से देखिए कि कैसे यहाँ से पॉलन ट्यूब इंटर किया है नीचे से। तो पहले एक सेल का फ्यूजन होगा जो कि सिंगैमी होगा, तो एक सेल का जब फ्यूजन होता है तो जाइगोट बनता है, अभी मैंने पढ़ा था आपको बताया, ठीक। फिर यहाँ पर ये सेंटर में जाएँगे, फिर जब सेंटर में जाएँगे आप, अब देखिए काफ़ी क्लियर दिखेगा। वन मिनट, वन मिनट, ठीक।
अब क्या है कि आप देख रहे हैं कि सेंटर में पोलर न्यूक्लियाई है, पोलर न्यूक्लियाई से जब फ्यूजन होगा तो वो थ्री एन या ट्रिपल फ्यूजन बोला जाएगा। थ्री एन क्योंकि क्योंकि दो पोलर न्यूक्लियाई हैं और एक न्यूक्लियस किसका, पॉलन ट्यूब के अंदर में दो थे, तो एक ने तो एक सेल के साथ फ्यूज किया, जाइगोट बनाया, और एक जो है इन दोनों पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूजन होगा, तो यहाँ पर थ्री एन बन जाएँगे। तो सिंगैमी और यहाँ पर ट्रिपल फ्यूजन को मिला करके डबल फर्टिलाइजेशन बोला जाता है। ये डबल फर्टिलाइजेशन का पूरा प्रोसेस है। अब हम देखते हैं कि आगे क्या होगा। यहाँ पर क्या हुआ कि जो एक सेल के साथ फ्यूजन हुआ तो उससे एम्ब्रियो बना, ठीक, और जो पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूजन होता है वो एंडोस्पर्म बनाता है। तो एक सेल का जब फ्यूजन होता है तो वो आपका एम्ब्रियो बनाएगा, और जब यहाँ पर पोलर न्यूक्लियाई का फ्यूजन जिससे हुआ तो वो डेवलप होकर के एंडोस्पर्म बनाएगा। तो ये पूरा एक सीड बन गया, ठीक, ये पूरे एक सीड का फॉर्मेशन हो गया। और ये बाहर वाला जो पोर्शन है ये एक सीड कोट है, बाहर वाला पोर्शन सीड कोट है, और ये वाला एंडोस्पर्म है जो कि पोलर न्यूक्लियाई थ्री एन के फ्यूजन से बना है, और ये जो है येलो इस कलर का ये एम्ब्रियो है जो कि एक सेल के एक सेल से फ्यूजन होने के बाद बना है, और फिर सीड जर्मिनेट होकर के एक मेन प्लांट बॉडी बनाता है। ये पूरा इसका प्रोसेस हो गया। अब एक बार हम देख लेते हैं और चीज़ों को। डबल फर्टिलाइजेशन हमने बताया कि syngamy plus three N triple fusion, जिस जिसे कि पी ई एन बोला जाता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, ठीक। और यहाँ पर फिर है कि वही सारी चीज़ें हैं कि जाइगोट जो है वो डेवलप होकर के एम्ब्रियो बनाएगा। मैंने अभी आपको बताया कि जाइगोट डेवलप होकर के एम्ब्रियो बनाता है, जाइगोट बनता है एक सेल के फ्यूजन से, ठीक। और यहाँ पर P E N, P E N क्या है, डेवलप होकर के आपका एंडोस्पर्म बनाएगा। तो यहाँ पर एक पूरा एक सीड का फॉर्मेशन हो गया। और पी ई एन क्या करता है, मतलब एंडोस्पर्म क्या करता है, ये नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, डेवलपिंग एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ठीक। तो एंडोस्पर्म का काम होता है नरिशमेंट प्रोवाइड करना। और जो बाकी के सेल थे, मतलब दो सिनर्जिट और एंटीपोडल, ये सब डीजनरेट हो जाते हैं। काम बस यहाँ पर तीन चीज़ों का होता है, दो पोलर न्यूक्लियाई और एक एक सेल, बाकी सब डीजनरेट हो जाते हैं। और लिखा गया during these event the ovule develop into seed and ovary develop into fruit. ये हमने सबसे पहले ही देखा कि जो ओव्यूल होता है वो सीड का फॉर्मेशन करता है, ओवरी जो है वो फ्रूट का फॉर्मेशन करता है। आगे और चीज़ें देख लेते हैं।
ये देखिए कि सीड कैसे होते हैं कि कई बार बस एक सीड का फॉर्मेशन होता है। ये एंजियोस्पर्म के फ्रूट है, ये मैंगो, मैंगो ट्री जो है ये एक एंजियोस्पर्म है, ठीक। तो आप देख रहे हैं कि मैंगो में एक ही सीड होता है और वाटरमेलन जो है इसमें कई सीड होते हैं। तो कैसे ये होता है कि एक बार में एक भी सीड हो जा रहा है और मल्टी सीड भी हो जा रहे हैं ढेर सारे। तो कई बार होता है कि एक ही पॉलन ग्रेन इंटर करता है स्टिग्मा पे और तो फ्यूजन होगा तो एक ही सीड बनेगा। कई बार ढेर सारे पॉलन ग्रेन आ जाते हैं और एक ही बार में वहाँ पर फ्यूजन होता है, ढेर सारे पॉलन ग्रेन जब इंटर करते हैं तो वहाँ पर ढेर सारे सीड बनते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि इन सब में ढेर सारे सीड पाए जाते हैं। तो ये हुआ पूरा एंजियोस्पर्म। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। काफ़ी अच्छे से इस टॉपिक को कंप्लीट किया गया। और आप लोगों को पढ़ के कैसा लगा, कितना आप लोगों को समझ में आया, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। अगर आपको सब कुछ अच्छा लग रहा है, कंटेंट अच्छा लग रहा है, पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है, तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। कल नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आगे का क्या है, फिर उसे भी लेकर के आएंगे। तो thank you so much, like, share and subscribe.